हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है राजेश और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल tech vlog mantra मेरे साथ। आज के वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके स्मार्टफोन के अंदर एंड्रॉयड स्मार्टफोन है अगर आपके पास, तो उसके अंदर अगर आपकी ऐप्स जो हैं वो क्रैश हो जाती हैं, ओपन करते हैं तो वो काम नहीं करती या फिर ठीक से ओपन नहीं होती और ओपन होते ही अगर बंद होना शुरू हो जाती हैं तो उसका क्या सोल्यूशन है। मैं आपको इस वीडियो के अंदर एक टिप बताऊँगा जिसका इस्तेमाल करके आप चुटकियों में ये प्रॉब्लम का जो है सॉल्यूशन पा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक बार वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और जो भी लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन के लिए ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि आने वाले जितने भी वीडियोज़ हैं उनके नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को करते हैं आरंभ। तो यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या है, आपको जाना है प्ले स्टोर के अंदर और यहाँ पे आप जैसे ही सर्च करवाएंगे, मैं बताऊँ आपको, आपको सर्च कराना है क्या, Android system web view. Android system web view जैसे ही आपको ये दिखाई दे, इसके ऊपर आपको क्या करना है, टैप करने के बाद यहाँ पे आपको एक तो ये मिलता है ऑप्शन इंस्टॉल करने का, आपको इसको इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। इससे दूसरे वाला ऑप्शन आपको नीचे दिखाई देगा एंड्रॉयड सिस्टम वेब व्यू, खाली वेब व्यू, जिसके आगे ना बीटा लगा हुआ होगा ना DEV लिखा होगा। ये सिर्फ आपको वेब व्यू देखना है कि ये आपके फ़ोन के अंदर इंस्टॉल्ड है कि नहीं है, और इंस्टॉल्ड है तो उसको ये देखिए कि वो अपडेट है या नहीं है। इसको अपडेट करना बहुत ज़रूरी है। अगर ये अपडेट नहीं हो तो ये आपकी जितनी भी ऐप्स होती हैं वो सारी की सारी हो सकता है कि ठीक से काम ना करें या फिर कुछ ऐप जो है वो ठीक से काम ना करें। तो इसको अपडेट अगर आप कर लेते हैं तो आपकी जो ये क्रैशिंग वाली इशू है ये ठीक हो सकती है। तो इस टिप का आप इस्तेमाल करके ज़रूर देखिए, अगर ये आपको काम आती है तो कमेंट में मेरे को ज़रूर बताइएगा। अगर आपके पास भी इस तरीके की कोई टिप एंड ट्रिक्स हैं टेक से रिलेटेड, एंड्रॉयड से रिलेटेड, लैपटॉप से रिलेटेड या पीसी से रिलेटेड, विंडोज़ से रिलेटेड, तो आप मेरे को कमेंट में शेयर करिएगा। और कोई भी चीज़ आपको नहीं समझ में आती है तो मेरे को आप कमेंट में पूछ सकते हैं, या फिर इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज का लिंक तो आपको पता ही है, डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगा, वहाँ पे जाइए, पेज को फॉलो करिए, लाइक करिए, आप मेरे को वहाँ पे मैसेज छोड़ सकते हैं, मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक बने रहिए tech vlog mantra के साथ। जय हिंद, जय भारत।